दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही चटपटा सा नाश्ता, जो बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी ये बनकर तैयार हो जाता है। आप इसको बच्चों के टिफिन में और ब्रेकफास्ट में बनाकर दे सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए मैंने लिया है एक कप पोहा। पोहा मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ वाला लिया है, आप चाहें तो यहाँ बारीक वाला पोहा भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको मैंने एक मिक्सिंग बाउल में डालकर एक ग्लास पानी इसमें ऐड कर दिया है। अब हमें इस पोहे को तीन से चार बार अच्छे से वॉश कर लेना है, जिससे इसका सारा गंदा पानी निकल जाए। तो लीजिए फ्रेंड्स, पोहा अच्छे से धो लिया और इसमें थोड़ा पानी ऐड करके दस मिनट के लिए ढककर छोड़ दिया था। तो लीजिए पोहा हमारा अच्छे से फूल गया है और अब हम इसको स्टेन कर लेंगे। एक छन्नी में इसको निकाल लेंगे। बाकी का बचा हुआ पानी एक्स्ट्रा जो है वो सारा पानी हम यहाँ पर दबा दबा कर निकाल देंगे। तो पोहे का सारा पानी अच्छे से निकल गया है और अब हम इसको एक दूसरी मिक्सिंग बाउल में यहाँ पर निकाल देते हैं। पोहा हमारा बिल्कुल भुरभुरा जैसा हो गया है और अब हम इसको हाथों की हेल्प से मसल मसल कर एक डो जैसा इसका तैयार कर लेंगे। तो लीजिए पोहे का एक अच्छा सा डो यहाँ पर अच्छे से मैश हो गया है और बहुत बढ़िया सा एक डो जैसा यहाँ पर बनकर तैयार हो गया है। और अब हमने लिए हैं यहाँ पर दो आलू। आलूओं को मैंने यहाँ पर कद्दूकस करके लिया था। आप चाहें तो इसको अच्छे से मसल कर भी इसको ले सकते हैं और इसको हमें पोहे के साथ अच्छे से मिक्स कर देना है। तो देखिए एक दो जैसा यहाँ पर तैयार हो गया है और अब हम इसमें कुछ मसाले मिलाते हैं। दो हरी मिर्च हमने बारीक काट कर ऐड कर दी है। एक इंच अदरक के टुकड़े हमने यहाँ पर डाल दिए हैं कद्दूकस करके। साथ में आधा चम्मच यहाँ पर खड़ा जीरा, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा यहाँ पर गरम मसाला ऐड कर देंगे और थोड़ी सी हल्दी कलर के लिए, इससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा। साथ में यहाँ पर थोड़ा सा चाट मसाला ऐड कर दिया है और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करिए और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, जिससे इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और हमने यहाँ पर लिया है गेहूं का आटा। बस गेहूं का आटा हमें वन फोर्थ कप ही यहाँ पर यूज़ करना है। आप यहाँ पर चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं, पर गेहूं के आटे से ये नाश्ता बहुत ही अच्छा बनता है और ये हेल्दी भी रहता है। तो बस हमने यहाँ पर वन फोर्थ कप ही गेहूं का आटा ऐड करके ये डो हमारा बहुत ही बढ़िया से लगकर तैयार हो गया है। आपका डो अगर थोड़ा चिपचिपा लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा और भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है और इसको थोड़ा सा पोर्शन लेके एक टिक्की का शेप दे देना है। ये लीजिए, इस तरीके से गादी की हेल्प से हम यहाँ पर थोड़ा सा इसको प्रेस कर कर दबा देंगे हल्का सा। इसी तरीके से मैं यहाँ पर दूसरा भी यहाँ पर बना लेती हूँ।
लीजिए दूसरी टिक्की भी मैंने यहाँ पर बनाकर तैयार कर दी है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर सारी टिक्कियों को बनाकर तैयार कर लिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो मैंने यहाँ पर कढ़ाई पैन में मैंने यहाँ पर ऑयल ऐड कर दिया था। ऑयल हमने बहुत ज़्यादा इसमें ऐड नहीं किया है क्योंकि हम यहाँ पर डीप फ्राई नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पर शैलो फ्राई कर रहे हैं। आप चाहे तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर कम तेल का ही यूज़ किया है और इस नाश्ते में तेल बिल्कुल भी नहीं लगता है। ये बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाती है। तो लीजिए फ्रेंड्स, एक साइड से हमारा टिक्की जो है ये बहुत ही अच्छे से सिक गई है। तो हमें इसको दूसरी तरफ से पलट कर भी सेक लेना है। तो दूसरी साइड से भी हम इनको सेक लेंगे। और अगर आपकी टिक्की अच्छे से नहीं सिकी है तो आप एक दो बार और इसको पलट कर सेक सकते हैं। इसको बढ़िया से ब्राउन और क्रिस्पी होने तक हम इस सारी टिक्कियों को यहाँ पर सेक कर तैयार कर लेंगे। तो देखिए आप देख सकते हैं कि कितनी बढ़िया क्रिस्पी जैसी हमारी ये नाश्ता हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। लीजिए सारा नाश्ता हमने यहाँ पर निकाल लिया है। तो इसी तरीके से हमें बची हुई टिक्कियाँ भी दूसरे बैच में हम यहाँ पर सारी टिक्कियों को सेक लेंगे। देख सकते हैं दूसरा बैच भी हमारा यहाँ पर सेक कर तैयार है और इनको भी हम निकाल लेंगे। ये नाश्ता खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही आसान है इस नाश्ते को बनाना। आप सुबह के टिफिन बॉक्स में आप इस नाश्ते को फटाफट बनाकर दे सकते हैं। लीजिए फ्रेंड्स, ये नाश्ता हमारा बनकर है बिल्कुल रेडी। तो चलिए अब हम इसको एक देखते हैं कि ये कितना क्रिस्पी बना है। ये देख सकते हैं, आपको आवाज़ से ही इसमें पता लग रहा है बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी नाश्ता ही बनकर तैयार होता है। तो आप इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। ट्राई करने के बाद आपको ये रेसिपी नाश्ता पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।